नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Stocks Screamer पे। अगर आप एक ग्रोथ इन्वेस्टर हैं और आप पिक करना चाहते हैं अपने लिए ऐसी अपॉर्चुनिटीज जो कि आगे आने वाले सालों में आपको 10 गुना, 20 गुना या इवन 100 टाइम्स के रिटर्न्स दे, तो आपको जिस चीज पे सबसे ज्यादा ध्यान देना है वो है मैनेजमेंट की क्वालिटी। शॉर्ट टर्म में तो किसी भी इकोनॉमी के फेवरेबल कंडीशन या फिर बिजनेस के साइकिल के कारण किसी भी शेयर में उतार या चढ़ाव देखा जा सकता है, पर अगर हम लोग बात करेंगे लॉन्ग टर्म की तो फिर मैनेजमेंट का स्ट्रांग होना सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाता है आपके इन्वेस्टमेंट को मल्टी फोल्ड ग्रोथ दिलाने के लिए। इस बात को समझने के लिए मैं आपके सामने बहुत ही सिंपल सा एक सिचुएशन रखने वाला हूं। आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना है और आपको दो ऑप्शंस दिए जाते हैं। पहले ऑप्शन में आपको मिलती है एक चमचमाती हुई ब्रांड न्यू ऑडी की कार, पर शर्त यह है कि उस कार का ड्राइवर नया है जिसे अच्छे से गाड़ी चलानी नहीं आती। तो वहीं दूसरे ऑप्शन के रूप में आपको मारुति या फिर टाटा की कोई गाड़ी मिलती है, बट हाँ, इस गाड़ी का जो ड्राइवर है वो एकदम पका हुआ ड्राइवर है, एक्सपर्ट है ड्राइविंग में। मैं श्योर हूं कि कोई भी सेंसिबल आदमी ऑप्शन टू को चुनेगा अपने लिए, यानी कि गाड़ी से ज्यादा तवज्जो ड्राइवर को देगा। यही होता है हमारे इन्वेस्टमेंट्स के साथ। अगर आप बिल्कुल शॉर्ट टर्म देख रहे हैं, पाँच, दस या बीस परसेंट के गेन्स देख रहे हैं जो कि आपको दो, चार, छह, आठ या दस महीने में अचीव करने हैं, तो फिर आप एक बार के लिए मैनेजमेंट को बहुत ज्यादा तवज्जो ना दें और अपने ट्रेड में घुस के निकल जाएं, एक बार के लिए चलता है। बट यही चीज अगर आप लॉन्ग टर्म में करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपका शेयर मल्टीफोल्ड रिटर्न्स दे आपको, तो फिर आपको भी गाड़ी और ड्राइवर वाले एग्जाम्पल की तरह अपने शेयर्स के चुनाव में सबसे अधिक तवज्जो कंपनी के मैनेजमेंट को देना होगा। जैसा कि हम सब ने कहीं ना कहीं और कभी ना कभी सुना होगा कि लॉन्ग टर्म के लिए हम पैसे कंपनी में नहीं बल्कि कंपनी के मैनेजमेंट में लगाते हैं, तो वही बात आपको अप्लाई करनी है। चलिए, तो इन एग्जाम्पल्स के बाद एक बात तो पक्की है कि आप समझ गए होंगे कि मैनेजमेंट के क्वालिटी का चुनाव करना या फिर उसको जज करना कितना जरूरी हो जाता है एज अ ग्रोथ इन्वेस्टर हम सभी के लिए। अब अगला सवाल जो हमारे सामने आता है वो ये है कि इस चीज को हम लोग अचीव कैसे करें, कैसे पता लगाएं कि किसी भी मैनेजमेंट को अच्छा या बुरा किस कंडीशन में हम लोग मान सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपके सामने रखूंगा कुछ क्राइटेरियाज और ये भी बताऊंगा कि उन क्राइटेरियाज के बेसिस पे हम लोग किस तरीके से किसी भी कंपनी के मैनेजमेंट को जज कर सकते हैं। हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं एक बात बहुत ही क्लियरली बताना चाहता हूं कि ये प्रोसेस बिल्कुल भी आसान नहीं है, आपको एफर्ट डालने ही होंगे, बट भरोसा रखिए अगर आप एक बार ये एफर्ट्स डाल देते हैं और किसी कंपनी के अच्छे मैनेजमेंट को पिक कर लेते हैं तो फिर आपके और Stock Market के सक्सेस के बीच में दूसरी कोई चीज कभी नहीं आने वाली। इस प्रोसेस में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं टोटल पांच क्राइटेरियाज, और इन पांचों में जो सबसे पहला क्राइटेरिया होता है वो होता है किसी भी मैनेजमेंट के एजुकेशनल Qualifications को समझना। हम लोग जिस कंपनी के मैनेजमेंट को इवेलुएट कर रहे हैं, सबसे पहले उस मैनेजमेंट के ग्रुप के एजुकेशनल Qualifications को हम लोग समझेंगे। इसमें दो चीजें आपके लिए समझनी सबसे जरूरी हो जाती हैं। पहला कि मैनेजमेंट के लोगों ने किस इंस्टीट्यूट से पढ़ाई की है। हमें अगर टॉप के मैनेजमेंट में कुछ अच्छे रिनाउंड इंस्टीट्यूशंस मिल गए जहां से उन्होंने पढ़ाई की है, तो फिर हमारे लिए ये जज करना आसान हो जाता है कि प्रमोटर्स की एजुकेशनल बैकग्राउंड बहुत साउंड है। तो वहीं जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि मैनेजमेंट के लोगों ने डिग्री किस फील्ड में की है। अगर ये डिग्रीज की फील्ड्स मैच करती हैं कंपनी के बिजनेस के फील्ड से, तो फिर हमारे लिए सोने पे सुहागे वाली बात हो जाती है, क्योंकि वैसी मैनेजमेंट जिसने सेम फील्ड में पढ़ाई की हो और सेम फील्ड में बिजनेस भी कर रहे हो, उनके सक्सेस के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जो हमारा दूसरा क्राइटेरिया होने वाला है वो होने वाला है एक्सपीरियंस। जी हाँ, मैनेजमेंट के एक्सपीरियंस लेवल को जांचना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमारी कंपनी को ऑपरेट करने वाले लोग, यानी कि कंपनी का top management at least 10 years experienced होना ही चाहिए। कोई भी लीडर अगर 10 साल से बिजनेस को देख रहा है, बिजनेस को संचालित कर रहा है, तो उसने बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स देखे होंगे और वो किसी भी सिचुएशन से बिजनेस को आगे बढ़ा के ले जाने में समर्थ माना जाएगा। जो हमारा तीसरा क्राइटेरिया होने वाला है वो ये है, कोई भी मैनेजमेंट कंपनी के पैसे को किस तरीके से इन्वेस्ट कर रही है और उन इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर क्या रिटर्न जनरेट कर पा रही है। इस चीज को हम लोग एक फाइनेंशियल रेशियो के जरिए भी माप सकते हैं और इस रेशियो को हम लोग बोलते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। ये फिगर हम लोग चेक करेंगे पिछले पांच सालों का एवरेज, यानी कि average ROC for the last five years के फिगर को हम लोग देखेंगे। अगर आप पास्ट की बहुत अच्छी और हाईएस्ट क्वालिटी की कंपनीज को जांचेंगे, थोड़ी बारीकी से देखेंगे उन कंपनीज को, तो आप पाएंगे कि ये फिगर यानी कि आरओसीई का फिगर 25% या उससे ज़्यादा मेंटेन रहता है बहुत अच्छी कंपनीज के केस में। तो हमारे लिए ये मानना सेफ हो जाएगा कि हमारी कंपनी का ROCE for the last five year continuously 25% या उससे ज़्यादा होना चाहिए। जो हमारा चौथा क्राइटेरिया होने वाला है वो है salary trend of the management. दोस्तों, जैसे जैसे कंपनी बड़ी होती है मैनेजमेंट के खर्चे भी बढ़ते हैं और जो सैलरी के ऊपर खर्च होता है किसी भी कंपनी का वो भी इंक्रीज होता है। कंपनी का ये खर्च जो आता है, यानी कि top management को दिया हुआ जो खर्चा होता है कंपनी का, इसका ग्रोथ किसी भी केस में कंपनी के नेट प्रॉफिट से ज़्यादा फास्ट नहीं होना चाहिए। अगर आप देखते हैं कि मैनेजमेंट अपनी सैलरी बहुत ही तेजी से ग्रो कर रही है, तो वहीं कंपनी के प्रॉफिट्स का ग्रोथ इस सैलरी के ग्रोथ के मुकाबले काफी कम है, तो फिर आपको सचेत हो जाना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए एक बात और मैं बता दूं कि किसी भी पब्लिकली लिस्टेड कंपनी के मैनेजमेंट का सैलरी उसके नेट प्रॉफिटेबिलिटी के मुकाबले 11% से ज़्यादा नहीं हो सकता। ये सेबी का बनाया हुआ एक रूल है जो कि हमारे जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स को पता होना चाहिए। इसके अलावा अगर आप अच्छा परफॉर्म कर रही कंपनीज को देखेंगे तो फिर आप पाएंगे कि ये फिगर नेट प्रॉफिट का दो से चार परसेंट होता है, यानी कि कंपनी के मैनेजमेंट के सैलरी के ऊपर जो कंपनी खर्च करती है वो दो से चार परसेंट होता है कंपनी के नेट प्रॉफिट्स का। ये कोई रूल ऑफ थंब नहीं है, जनरल केस है जो कि आपके इंफॉर्मेशन के लिए मैंने बता दिया। जो हमारा पांचवा और आखिरी क्राइटेरिया होने वाला है वो है check the management for red flags and scams. इस पॉइंट में कुछ चीज़ें हैं जो कि इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। जो पहली चीज़ हमारे लिए देखनी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि प्रमोटर्स कहीं कंपनी से बहुत कम इंटरेस्ट रेट पे लोन्स तो नहीं उठा रहे हैं। अगर ऐसा है तो फिर दूर रहिए उन प्रमोटर्स से और उनकी कंपनीज से। जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ हम सबको देखनी चाहिए वो ये है कि कहीं प्रमोटर के वेंचर्स को कंपनी के पैसे से तो नहीं फंड किया जा रहा है। अगर ऐसा है तो भी आपको उन कंपनी से अपने आप को दूर रखना है। एक और चीज जो अक्सर देखा जाता है वो ये है कि कंपनी के एसेट्स को प्रमोटर्स बहुत ही सस्ते दामों में खरीद लेते हैं, यानी कि औने पौने दामों में कंपनी के एसेट्स को बेच दिया जाता है प्रमोटर्स से। अगर आपकी कंपनी में भी ऐसा कुछ हो रहा है या फिर आप जिस कंपनी को एनालाइज कर रहे हैं उसमें आपको ऐसा कोई इंस्टेंस दिखता है तो फिर आपको दूरी बना लेनी है वैसी कंपनी से। दोस्तों, मैनेजमेंट के frauds के बारे में जानकारी इकट्ठा करना बहुत आसान नहीं है। पब्लिक डोमेन में अक्सर ये चीज़ें नहीं मिलती हैं कॉमनली और बहुत मुश्किल से फाइंड आउट करनी पड़ती हैं। बट यहाँ पे आपके रेस्क्यू के लिए गूगल सामने आता है। आपको गूगल पे सिंपली कंपनी का नाम टाइप करना है और साथ में वर्ड्स लगाने हैं जैसे कि फ्रॉड, स्कैम या फिर सेबी एक्शन। ऐसा कुछ अगर रिसेंट पास में हुआ रहेगा कंपनी के साथ या फिर उसके मैनेजमेंट के साथ तो आपको गूगल पे इसकी जानकारी मिल जाएगी और आप सचेत हो जाएंगे, बच जाएंगे वैसी कंपनी में निवेश करने से। तो ये थी दोस्तों कंप्लीट नॉलेज किसी भी मैनेजमेंट के क्वालिटी को जज करने के लिए। अगर आप भी एक ग्रोथ इन्वेस्टर हैं और चाहते हैं कि आपके इन्वेस्टमेंट किए हुए कंपनीज साल दर साल आपको बहुत अच्छा रिटर्न्स देते रहें, तो आपको चुनना है अपने लिए वैसी कंपनीज जिनका मैनेजमेंट बहुत ही स्ट्रांग हो। क्योंकि जैसा हमने पहले भी बात किया और मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म में हम लोग एज एन इन्वेस्टर पैसा कंपनी पे नहीं लगाते बल्कि कंपनी के मैनेजमेंट पे लगाते हैं। अगर मैनेजमेंट अच्छा है तो आपके इन्वेस्टमेंट को ग्रो होने से कोई रोक नहीं पाएगा और ये पर्टिकुलर चीज Long-term इन्वेस्टमेंट्स के मामले में और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। ऐसी बहुत सारी चीजें होंगी जो आपको इस वीडियो के थ्रू सीखने को मिली होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इसका इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो, तो फिर इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ चैनल को शेयर भी कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम लोग आगे भी लाते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।